हेलो दोस्तों, सीबीएसई बोर्ड class 10 12 के बच्चों को लेकर टर्म टू के एग्जाम्स को लेकर यहाँ पे एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है। देश भर के सीबीएसई बोर्ड के स्कूलों ने सीबीएसई बोर्ड को ये साफ साफ कह दिया है कि वो दो महीने में सिलेबस को कैसे कंप्लीट कराएंगे। सीबीएसई बोर्ड ने टर्म वन के एग्जाम्स को लेकर तो काफ़ी टाइम जो है बच्चों को दिया, जब बच्चों को असल में जहाँ टाइम की ज़रूरत है वहाँ पर सीबीएसई बोर्ड केवल उन्हें दो महीने का समय दे रहा है। यानी कि सीबीएसई बोर्ड के एग्जाम जो है आपके मार्च और अप्रैल के मंथ में सीबीएसई बोर्ड स्टार्ट कर देगा और इन्हीं दो महीने में जो है देश भर के स्कूलों को जो है एक दो नहीं बल्कि कई सारे बर्डन उन पे डाल दिए गए हैं। सबसे पहला बर्डन तो उन्हें ये है कि वो फिफ्टी परसेंट सिलेबस को जो है इन दो महीनों में कंप्लीट कराएं। दूसरा बर्डन ये है कि देश भर के हर एक स्कूलों से जो है हर एक बच्चों से जो है प्रैक्टिकल की कॉपी बनाएं, उन्हें प्रोजेक्ट बनवाएं, क्योंकि उनके फाइल बनवाएं, क्योंकि इन्हीं के जो है आपको नंबर मिलने वाले हैं और टर्म टू आपका बोर्ड एग्जाम होने वाला है जो आपके एक्सटर्नल एग्जामिनर्स लेंगे। तो वहाँ पर जो है ये सारी चीज़ें आपको करनी होगी। आपको प्री बोर्ड एग्जाम्स भी स्कूल भी लेने वाले हैं और साथ ही साथ आपके बाहर के टीचर जो है आपके प्रैक्टिकल एग्जाम्स भी लेने वाले हैं। यानी इन्हीं दो महीने में जो है बच्चों को कितना पढ़ने को टाइम मिलेगा ये सब कुछ जो है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि दो महीने में ये सभी कुछ जो है आपके स्कूल कंडक्ट करवाने वाले हैं और आपको इसी को लेकर तैयार रहना चाहिए। तो सीबीएसई बोर्ड के स्कूलों ने यहाँ पे सीबीएसई बोर्ड के सामने एक सबसे बड़ी समस्या रखी है। उन्होंने सिलेबस को लेकर यहाँ पे समस्या बताई है। उन्होंने सीबीएसई बोर्ड को बताया है कि वो दो महीनों में टर्म टू के सिलेबस को कैसे कंप्लीट कर पाएंगे, क्योंकि सीबीएसई बोर्ड के टर्म टू एग्जाम्स में बच्चों को और ज़्यादा प्रैक्टिस की और बच्चों को जो है और अच्छी तरीके से उन्हें तैयारी की ज़रूरत है, क्योंकि टर्म टू का एग्जाम्स आपके सब्जेक्टिव में होंगे, जहां पर आपके चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन पे टिक नहीं लगाना होगा, बल्कि वहां पे जो है आपको जो भी क्वेश्चन लिखे होंगे उसके पूरी तरीके से आपको जो है स्टेप मार्किंग के तहत जो है आपको आंसर्स लिखने होंगे और इसी आंसर के आपके नंबर मिलने वाले हैं। तो सीबीएसई बोर्ड के बच्चों को लेकर जो है यहाँ पे एक सबसे बड़ा चैलेंजिंग उनके सामने ये है कि उन्हें दो महीने का समय दिया गया है। तो ऐसे में देश भर के स्कूलों ने यहाँ पे एक सबसे बड़ी समस्या सीबीएसई बोर्ड के सामने रख दी है कि सीबीएसई बोर्ड जो है टर्म टू के एग्जाम्स को लेकर इतने कम समय बच्चों को दे रहा है, तो देश भर के स्कूल जो है सिलेबस को कैसे कंप्लीट कर पाएंगे, क्योंकि बात करें तो आपकी कंप्लीटली जो है अभी भी जो है हर एक राज्यों में हर एक बच्चे के स्कूलें जो है अभी कंप्लीटली आपकी ऑफलाइन नहीं हो पाई है। एक तो बच्चों का टर्म वन एग्जाम्स ऑलरेडी खराब हो चुका है, यानी मोस्ट ऑफ द बच्चों का जो है टर्म वन एग्जाम्स खराब हो गए हैं। टर्म वन एग्जाम्स इसलिए खराब हो गए हैं क्योंकि सीबीएसई बोर्ड के स्कूलों में चीटिंग जो है भर भर की हुई, कहीं बच्चों की जो है खूब सारी चीटिंग हुई तो कहीं बच्चों की कुछ भी चीटिंग नहीं हुई। तो इस तरीके से जो है बच्चों का ओवरऑल जो है यहाँ पे नुकसान हो पाया है और सीबीएसई बोर्ड की चीटिंग के वजह से जो है एक फेयर मैनर में टर्म वन एग्जाम्स नहीं हो पाया। और इसको लेकर एक दो स्टेटमेंट नहीं, आप लोग देश भर की कई सारी मीडिया ने विथ एविडेंस जो है आपको ये प्रूफ दिया कि टर्म वन एग्जाम्स में चीटिंग हुई थी। तो इस तरीके से जो है बच्चों का यहाँ पे ओवरऑल नुकसान है। तो ऐसे में बच्चों के पास एक गोल्डन मौका है टर्म टू को लेकर। तो यहाँ पे टर्म टू के एग्जाम्स को लेकर भी यहाँ पे एक बड़ी समस्या देखने को सामने आ रही है। देश भर के स्कूलों ने सीबीएसई बोर्ड के सामने ये समस्या रखी है कि टर्म टू के एग्जाम्स में बच्चों को पढ़ने के लिए बिल्कुल भी समय नहीं मिल रहा है। तो सीबीएसई बोर्ड जो है दो बातें यहाँ पे क्लियर कर सकती है। तो सीबीएसई बोर्ड पहला ये कर सकती है कि क्लास ट्वेल्व के बच्चों को या क्लास टेन के बच्चों को जो है टर्म टू का सिलेबस में जो है और रिड्यूस करके उन्हें थोड़ा सा राहत दिया जा सकता है। इस तरीके से बच्चों की भी मांग है और साथ ही साथ पेरेंट्स भी ये मांग कर रहे हैं कि सीबीएसई बोर्ड टर्म टू के सिलेबस में कुछ जो है रिडक्शन और करना चाहिए, क्योंकि समय को देखते हुए सीबीएसई बोर्ड को ये खुद सोचना चाहिए कि टर्म वन और टर्म टू में जो है काफ़ी बड़ा बिगेस्ट डिफरेंट है। यहाँ पे टर्म वन एग्जाम्स और टर्म टू जो है एक दूसरे से बिल्कुल विपरीत है। जहाँ टर्म वन में आपके ऑब्जेक्टिव थे वही टर्म टू में जो है आपके कंप्लीटली सब्जेक्टिव होंगे, जहाँ पे बच्चों को अच्छी तरीके से पढ़ना होगा और साथ ही साथ हर एक क्वेश्चन को जो है लिखना होगा और समय भी दो घंटे का आपको मिला है। तो ऐसे में जो है काफ़ी बड़ा चैलेंजिंग जो है बच्चों के सामने यहाँ पे होने वाला है टर्म टू के एग्जाम्स को लेकर। तो इसको लेकर देश भर के स्कूलों ने आपके फेवर में जो है सीबीएसई बोर्ड से यहाँ पे शिकायत की है कि टर्म टू को लेकर सीबीएसई बोर्ड जो है एक बड़ा जो है आपके लिए डिसीजन ले। तो सीबीएसई बोर्ड के स्कूलों ने यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात जो है सीबीएसई बोर्ड के सामने रखी है, जो हर एक बच्चे इसका स्वागत करेंगे। तो आप लोग भी बच्चों नीचे कमेंट करके बताइएगा, क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि टर्म टू के एग्जाम्स में आपको कम समय मिला है? क्या आपको ऐसा नहीं लगता? अभी आपको ऐसा नहीं लगता तो बाद में आपको जरूर लगेगा, क्योंकि टर्म टू के एग्जाम्स को लेकर अभी आप दिसंबर में हैं, जैसे ही आप जनवरी में एंटर करेंगे उसके बाद जो है जैसे ही फरवरी मंथ स्टार्ट होगा तो स्कूल जो है आपसे प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट और कॉपी बनवाने में जब आपसे जो है ज़्यादा टाइम जो है वो उसमें ले लेंगे, तो ऐसे में जो है आपको पढ़ने का जब टाइम नहीं मिलेगा तो अब आपको रियलाइज होगा कि हमें पढ़ने का टाइम नहीं मिल रहा। तो ये काफ़ी बड़ा चैलेंज है, अगर इसको लेकर आप अभी से अवेयर हो जाएंगे तो काफ़ी कुछ जो है इसमें बदलाव किया जा सकता है। तो बच्चों आप लोग की क्या राय है नीचे कमेंट करके बताइएगा। तभी इस वीडियो में इतना ही बच्चों, क्लास टेन ट्वेल्व के बच्चों को लेकर हर एक अपडेट हम लगातार आपके लिए देते रहते हैं, तो सीबीएसई बोर्ड की हर एक अपडेट आपको इसी तरीके से मिलती रहे। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तभी इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए प्यारे बच्चों जय हिंद।